अब यह चलते हैं टॉपिक्स योड हमारा टॉपिक्स जो है प्रजेंट टेंज यानि की प्रमप्रागत व्याकरन यानि की ट्रेंडेंचल अभी का जो समय चल्डा इसके अनुसार टेंज तीन प्रकार के होते हैं फर्स्ट में होता है प्रजेंट टेंज यानि की वर्तमान काल या वर्तमान समय यानि की प्रजेंट टाइम का बोध कराता है जब कोई काम वर्तमान समय में होता है या हो रहा है या अभी हो गया है जैस्ट खतम हुआ है तो उसकी किरिया प्रजेंट टेंज में होती है एक्ज सबी यह सबी जो आप एक्जांपल देखे है ये है सभर बंडेंगे उसके पहले हम परते हैं गि ् Cover बेखे अब से में होता है या बिते हुए समय में समाप्त हो गया हो यह रहा था तो उसकी क्रिया पास्ट टेंच में होती है इकजाम्पल वह पढ़ता था मुझा का इकजाम्पल अब हम देखते हैं तीसरा जो Ben hoot है वहोता है फ्यूचर टेंच में होता है यानि कि भविष्यत काल या आने वाले समय फ्यूचर टाम्स का बोध कराता है जब कोई काम आने वाले समय में होगा तो उसकी किरिया फ्यूचर में होगी यानि कि वह पढ़ेगा वह पढ़ता रहेगा वह पढ़ेगा वह पढ़ता रहेगा वह पढ़ता रहेगा वह पढ़ता रहेगा वह पढ़ता रहा होगा यह सभी जो एक्जामपल थे यह सभी फ्यूचर टेंस के एक्जामपल थे तो अभी तक में दोस्तों यह समझ में आओ गया होगा कि पास्टेंज फ्यूचर टेंज एबं प्रजेंटेंज क्या होते हैं और उनका किस तरह से एक्जामपल होता है बिल्कुल शरल भासा में हिंदी भासा में आपको हम इंगलिश सिखा रहे हैं यह हमारे चैनल की सबसे पहली विश्चता हैं कि हम इंगलिश सीखाने के लिए हिंदी में परियास किये हैं अब हम बात करते हैं आगे कि प्रतिक टेंज की चार मोते हैं यानि कि जैसे कि आप देखिए हैं पेूसर टेंज पास्टेंज ये तीनों को अलग-लग प्रकार से यानि कि अलग-अलग से चार भेद होते हैं पास्ट टेंस के भी चार भेद होते हैं और प्रजेंट टेंस के भी चार भेद होते हैं तो एक नंबर में जो होता है इंडिफनिट और सिम्पल टेंस यह सभी के लिए हैं पास्ट टेंस में भी होगा पास्ट इंडिफनिट यार सिम्पल टेंस फिर फ्यूचर टेंस अगर आएगी बारी तो उसमें भी होगा फ्यूचर इंडिफनिट या और फ्यूचर सिंपल टेंस अगर आजाएगी क्या तुम पास्ट हो गया प्रजेंट टेंस में तो प्रजेंट इंडिफनिट हो जाएगा और प्रजेंट सिंपल टेंस दूसरा नं से चारोऊ अप्रब्रकाद होता है वह σब्सक्रा नहीं होता है तो हम इस वीजिएporter खतम करेंगे कि वीडियो में वीडियो थोरा लंबा बनेगा लेकिं लाज्ट तक में देखेगा थो उम्मेद्ट करता हूँ कि आज के यानि की पर्मामेंट एक्टिविटी जो अभी हो रहा है याना चिरंतन सत्त इन्वर्शल ट्रत्त शिद्यांत प्रिंस्पल लोकोक्ति यानि की प्रुब का बोध करने के लिए हम इस टेंज का परियोग करते हैं जैसे अस्टार साइनेट नाइट ओईल फ्लोर्स ऑन वाटर यानि की कॉंडिशन का बोध कराने वाले वाक्यों में यदि प्रिंस्पल क्लाउज में फ्यूचर टेंज परियुक्त हो तो सब ट्रिवियल क्लाउज में इस टेंज का परियुक होता है तो ये था ये क्या था कि ये आपका हो गया दूसरा नंबर में ऐसे कारें जो बोलने के वक्त जारी हो के लिए इस टेंस का परयोग होता है जैसे they are dancing in the room number two में इस टेंस का परयोग ऐसे कार के लिए भी होता है जो बोलने के वक्त तो नहीं हो रहा है लेकिन अभिष्ट समय के आसपास या इन दिनों हो रहा है इस टेंस का परयोग निकट भविष्ट यानि कि जो अभी तुरंत हुआ है नियार फ्यूचर के कार्जकरम या योजना का बोध कराने के लिए होता है जैसे सीज लिविंग फोर डेली टूनाइट अब बात करते हैं थर नमबर में पर्जेंट परफ्रफेक्ट टेंस परजेंट परफेक्ट टेंस जो हुता है इस TENS का परियोग ऐसे कार यनकी action के लिए होता है जो अभी समाप्ट हुआ है वो present perfect tense होता है He has left for whom इसका दूसरा point होता है कि इस tense का परियोग ऐसे कार का बोध कराने के लिए होता है जो भूत काल यनकी past में आरंभ हुआ है और बर्तमान यनकी present में जारी है इस परकार के भाव के साथ science 4 का परियोग आवसकता अनुसार होता है जैसे आई हैब नाउ हर फोर फाइफ यर्स जी सेड ही हाज लिब्ड हायर शाइन 1992 अभी सब हम लोग चल रहे हैं present जिशके present के पहला पर लिए दुसरा पर लिए तिसरा पर लिए present परफेक्ट continuous पर आता है यानि कि यह चौथा नंबर का है फिर यह खतम हो जाए पर्जेंट का तब हम लोग स्टार्ट करेंगे प्रफेक्ट करने के लिए किया जाता है जो भूत कालियन की प्रारंब हुआ और अभी हो रहा है जो भूत कालियन के पहले प्रारंब हुआ है और अभी बरतमान में चल रहा है वह परजेंट केलाता है अग्यांपल हो गया में इसका जो यह भी होता है जो भूत काल यानि कि पास्ट में आराम हुआ कुछ समय तक जाली रहा और इस समय समाफ्ट हो गया है आई है वेटिंग फोर यू नैस तुम्हारा इंतजार कर रहा था कर रहा हूं नंबर फाइप में होता है नंबर है फाइप नंबर हम यहां लिखा हुआ है लेकिन आपका सिंपल पास्ट के सवसे देखर पास्टेंसॉस हुआ पहला टीप हुआ तो इस बीडियो की पाष्ट करनिकि समाप्ञक्ठ हो गया है फोर इक्जाम्पल माई ब्रोदर मिस्ट दर ट्रेन लास्ट नाइट नमबर टू में भूत काल में कोई कार करने की आदत यानि की पास्ट हैविटेंट एक्षन को बैक्ट करने के लिए इस ट्रेंज का परियोग होता है फोर इक्जाम्पल आई एलवेज हक पैल बेड हर नंबर ट्री पॉइंट में इसका होता है यानि की परर्जेन परपेक्ट सोड़ी सिंपल पास्टेंज का नंबर पॉइंट थरी में होता है कि काल्पनिक भूद्क यानि की अन्रियल पास्ट का बूद कराने के लिए ऐस इप एकिंट आइबिष सित्यादी के बाद इस का पर्योग होता है फोरिक्जांपल आईविस ऐवे अर्दा प्राइम मिनिस्ट नेक्स्ट वॉइंट होता है यानिकी पास्ट कंटिनुर्ट लीय। पास्ट तेंज का पॉइंट नंबर टो स्वर्य टाइपस पॉइंट टाइपस नंबर टू पास्ट कंटिनियोस टेंज भूत काल में किसी काज के जारी रहने का वर्नन करने के लिए इस टेंज का पर्योग होता है पॉर इक्जामपल दे वे टॉकिंग लॉडली नंबर टू पॉइंट होता है इसका कि जब भूत काल में दो कार एक ही समय में हो रहे हो तो दोनों कार जो के लिए इस टेंज का पर्योग होता है पॉइंट नंबर टू पॉइंट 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 पर्फेक्ट टेंज यानि कि पास्ट टेंज का तिसरा टाइप्स यदि भूत काल पास्ट में दो कार हुए हो और एक कार दूसरे कार से पहले समाप्थ हो गया हो तो पहले समाप्थ होने वाले कार्ज के लिए पास्ट पर्फेक्ट टेंज और बाद में समाप्थ होने वाले के लिए पास्ट इंडिफनिट टेंज यानिकी सिंपल पास्ट क से पता चलता है कि यह कार दूसरे कार से पहले समाप्त हो चुका था उसके लिए भी पास्ट प्रफेक्ट टेंश का पर्योग किया जाता है फोर्जामपल आई हैड रे अल्रेडी रिचेड हों अब हम लोग बात करेंगे पास्ट परफेक्ट कॉंटिनियूर स्टेंश यानि क पास्ट टेंश का लास्ट टाइप यानिकी नंबर टैप परफेक्ट में होता है इस टेंश का परियोग उन कारियों एक्षण के लिए होता है जो भूत काल में कुछ समय तक जारी रहे थे पूर्ग्जामपल सी है बीन लिविंग है फोर टू यर्ड अब बात हो जाती है फ सबसे पहले तो हम यह जाने की चार चार पार्ट होते हैं तो उसमें हम पढ़ लिए पास्ट का पर लिए और प्रजेंट का पर लिए अब हम लोग उसी तरह से फ्यूचर का भी पढ़ेंगे वीडियो को लाइस तक देखेगा उमिद करते हैं पूरी जानकारी आपको मिल है सिंपल फ्यूचर टेंस में होता है इस टेंस का पर्योग ऐसे कार एक्षन के लिए होता है जो भविश्य में सामानने रूप से होगा जैसे आई सेल बिट हर एट फाइफ क्लोक नेक्स्ट पॉइंट है इरादा यानिकी इंट्रेशन यानिकी इच्छा विल चतावनी थे इस पॉइंट टू हो गया इस टेंस का परियोग ऐसे कार्ण के लिए होता है जो भविश्य में कुछ समय तक होता है जैसे इविल भी प्लैंग इंडा ग्राउंट नेक्स्ट पॉइंट है फ्यूचर परफेक्ट टेंस इस टेंस का परियोग ऐसे काज के लिए किया जाता है जो भविष्च में किसी निर्धारिश समय तक समाप्त हो चुकेगा आई शेल है इस वर्क बाई इवनिंग यह मैं यह काज साम तक खतम कर लूँगा यदि भविष्च में दो कार होने हैं दो कार होने हैं और एक कार दुसरे से पहले कैसो हो चुकेगा तो पहले समाप्त होने वाले काज के लिए को स्झा परफेक्ट देंस तथा दुसरे काज के लिए सिंपल परियूग होता है जैसे वी सब्सक्राइब कार्योग को व्यक्त करने के लिए किया जाता है जो भविश्य में किसी निश्ची समय तक जारे रहेंगे पर्योग होता है जैसे वील ही बिन लिविंग जन्रेरी ध्यान रखे यदि वाक इंडारेक्ट नैरेशन में हो रिपोर्टिंग भर पास्टेंश में हो रिपोर्टेटर स्पीच में भी पास्टेंश का पर्योग होगा उमिद करते हैं आज यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा टेंश आपका क्लियर हो गया होगा पूरी जांपल के साथ हिंदी में आप समझ गये इसका नोट्स बनाइए इसका पीडिया डाउनलोड करने के लिए हमारे टेलीग्राम से ग्रूप से जॉइन हो यह मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ उ पूरे हिंदी ग्रामर का वीडियो हमारे चैनल पर लब्द है आप देख सकते हैं ओके थैंक्ट यू